आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं बहुत ही हेल्दी टेस्टी मूंग दाल का Crispy क्रंची डोसे की रेसिपी। Dosa वैसे अपने उड़द दाल चावल के साथ भिगा के एक लंबे प्रोसेस के साथ बनाए होंगे, लेकिन आज मैं आपके लिए उड़द दाल के साथ बहुत ही हेल्दी, बहुत ही Crispy और क्रंची डोसे की रेसिपी लेके आई हूँ, जो सबको बहुत पसंद आएगी और बहुत ईजीली बन जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं मूंग दाल के डोसे की recipe.
Hello friends, welcome back to my YouTube channel Reena kitchen point channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आपने देखा अभी तक जो हमने डोसे की आपको आगे क्लिप दिखाई है, कितना क्रंची कितना Crispy है और ये Dosa बनने वाला है मूंग दाल के साथ, जो कि बहुत ही हेल्दी दाल है और इसे हम बनाने वाले हैं सिर्फ दो बूंद तेल के साथ, जिससे और भी ज़्यादा हेल्दी बनेगा। तो आज की रेसिपी बिल्कुल हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही क्रंची Crispy है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के लाइक बटन ज़रूर क्लिक करें और Reena Kitchen point चैनल को subscribe करना नहीं भूलिए। तो चलिए चलते हैं किचन में और दिखाते हैं आपको हेल्दी टेस्टी मूंग दाल के डोसे की रेसिपी।
मूंग दाल का Dosa बनाने के लिए हमने यहाँ पे मूंग दाल को आधे घंटे के लिए पानी में भिगा दिया था। ज़्यादा लंबे टाइम तक आपको भिगाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी सी सॉफ्ट होनी चाहिए और गर्म पानी में आप इसको भिगाइए तो आधे घंटे में फूल जाएगी। जब ये अच्छे से भीग जाए आप इसको दो तीन बार पानी से धो लीजिए और पानी इसका सारा निकाल दीजिए। अब जब बिना पानी की मूंग दाल है इसे हमें पीसना है। इसे हमें अच्छे से पीस के बिल्कुल स्मूथ एकदम सॉफ्ट पेस्ट बना के तैयार करना है और इसको पीसते वक्त आप चाहे जितना भी पानी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसको हमें बाद में पतला बैटर ही बनाना है। मूंग दाल पीसने में थोड़ी टाइट होती है तो आप उसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाइए और इसका एक स्मूथ पेस्ट आप बना लीजिए। तो देखिए इस तरीके का बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए, कोई दानेदार इसमें नहीं होने चाहिए पीस। तो मूंग दाल अच्छे से पिस चुकी है, अब इसे हम निकाल लेते हैं बाहर एक बाउल में। यहाँ पे हम सबसे पहले मूंग दाल को निकाल लेंगे और मूंग दाल के बाद हम यहाँ पर बाकी मसाले इसमें ऐड करना शुरू करेंगे। तो तो इसके लिए हमें बाकी चावल वगैरह की आवश्यकता नहीं पड़ती, सिर्फ मूंग दाल से ही ये Dosa बनके तैयार होगा। तो चलिए इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर लेते हैं। मूंग दाल हमने निकाल ली है, इसके बाद लेंगे हम बेसन और यहाँ पर हम बेसन इसके अंदर डाल लेते हैं। बेसन सभी घर में इजीली मिल जाता है, तो यहाँ पे आप लगभग तीन चम्मच के करीब इसमें बेसन डाल दीजिए। इसके बाद हम यहाँ पे लेंगे सूजी। सूजी भी ज़्यादातर सभी घरों में इजीली अवेलेबल होती है, तो यहाँ पे हम सूजी ले लेंगे लगभग दो चम्मच। बेसन हमने एक जो है तीन चम्मच लिया है और सूजी हमें लेनी है दो चम्मच। इसके बाद हम यहाँ पर इसलिए और लेने वाले हैं, यहाँ पे हम लेंगे अरारोट। अरारोट एक ऑप्शनल है, अगर आपके घर में है तो आप इसे ज़रूर यूज़ कीजिए, इससे क्रिस्पीनेस आता है, कुरकुरापन आता है। और अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, सूजी की आप थोड़ी सी मात्रा बढ़ा लीजिए तो उसकी जो है कुरकुरापन उससे भी आ जाता है। तो यहाँ पे मैंने अरारोट डाल दिया है और अरारोट डालने के बाद लगभग मैंने अरारोट तीन चम्मच के करीब डाला है। इसके बाद हमने थोड़ी सी हींग इसके अंदर ऐड की है और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कसूरी मेथी।
कसूरी मेथी इसमें ऐड करने के साथ हम लेंगे मसाले सूखे, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच स्वाद के अनुसार आप इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं लूँगी नमक, ये भी स्वाद के अनुसार आप इसमें डाल सकते हैं। इसके साथ ही हम इसके अंदर डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच, और इसके बाद हम इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। मूंग दाल क्योंकि गीली है तो उसमें ये सभी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी। पहले मैं इन्हें मूंग दाल के साथ मिक्स करती हूँ सूखे सभी चीज़ों को, और उसके बाद हम उसके अकॉर्डिंग कितना पतला कितना गाढ़ा है इसमें पानी डालना शुरू करेंगे। क्योंकि एक Dosa बन रहा है, Dosa कह सकते हैं आप, मूंग दाल का चीला कह सकते हैं, क्योंकि जो शादियों में आपको स्पेशली मिलता है मूंग दाल का Dosa, ये वही आपके लिए स्पेशली कुरकुरा Crispy Dosa लेके आई हूँ मैं। तो यहाँ पे हमें पानी इसमें ऐड करना है धीरे धीरे, और पानी की मात्रा हमें पतली रखनी है। जब हम चीला बनाते हैं तो हम थोड़ा सा गाढ़ा रखते हैं बैटर को, लेकिन जब हम Dosa बनाते हैं तो डोसे के लिए हमें बैटर को थोड़ा पतला रखना होता है। तो हम यहाँ थोड़ा सा पतला रखेंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे जिससे कि इसमें कोई भी किसी तरीके की गांठें ना हों। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दूंगी, क्योंकि जो सूजी वगैरह डाली है वो फूल के ऑटोमेटिक इसे थोड़ा सा गाढ़ा कर देगी। इतने ही समय में हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग को तैयार करने के लिए मैंने एक पैन लिया है जिसमें हम लगभग दो चम्मच ऑयल डाल लेते हैं, रिफाइंड ऑयल डालेंगे। और जैसे ही आपको लगे कि रिफाइंड तेल गर्म हो चुका है तो उसके बाद इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच अजवाइन। यहाँ पे अजवाइन का फ्लेवर अच्छा लगता है इसमें, तो हम यहाँ पे अजवाइन डाल देते हैं। इसके साथ हम कुछ सब्जियाँ इसके अंदर ऐड कर लेते हैं, जैसे कि मैंने पत्ता गोभी ली है, प्याज ली है, थोड़ी सी शिमला मिर्च और हरे धनिए की जो मोटी मोटी डंठल होती हैं वो यहाँ पर ले ली हैं। आप कोई भी अपनी पसंद की सब्जी, मटर वगैरह जो भी आपको पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। बस इस सब्जी को हमें थोड़ा सा सॉफ्ट करना है जिससे कि स्टफिंग में अच्छे से फिल हो जाए। और यहाँ पे इसे हम एक से दो मिनट के लिए चला के थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। इसके साथ ही जब ये सब्जी लगभग आपको लगे कि थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है, थोड़ी सी पक चुकी है, देखिए कुछ इस तरीके की, तो उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है पनीर। मैं यहाँ पर पनीर की स्टफिंग बना रही हूँ, आप चाहें तो आलू के साथ भी बना सकते हैं। तो आप चाहें तो आलू को उबाल के उसे मैश कर लीजिए। मैं यहाँ पे पनीर को मैश करके पनीर ऐड कर रही हूँ इसके अंदर, और पनीर को यहाँ पे इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे हम सभी सब्जियों के साथ। पनीर अच्छे से मिक्स होने के जैसे ही गर्म होगा वो पनीर, तो उसके बाद वो थोड़ा सा ऑटोमेटिक सॉफ्ट होना शुरू हो जाता है, तो मिक्स ईजिली हो जाता है। अब इसके बाद इसमें हम डाल देंगे टमाटर, क्योंकि अभी तक इसमें हमने टमाटर नहीं डाला है। तो मैं यहाँ पे तीन जो है टमाटर हैं वो यहाँ पे ऐड कर रही हूँ और टमाटर को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। टमाटर इसमें जाने के बाद थोड़ा सा पानी छोड़ेंगे, तो हमें जब तक का वेट करना है जब तक जो है पानी इसका बिल्कुल ख़त्म नहीं हो जाता। तो आप इसे एक दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए जिससे कि टमाटर में जितना भी पानी है वो निकल जाए और सारा पानी ख़त्म हो जाए। फिर उसके बाद आप इसे देखिए इस तरीके से हमें जब पानी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा उसके बाद ही इसमें हम मसाले डालने शुरू करेंगे।
अब इसके अंदर मसाले ऐड कर देते हैं। तो मसालों में हम यहाँ पर एक पिंच या आप दो पिंच के करीब हल्दी पाउडर डाल सकते हैं। हल्दी के बाद यहाँ पर डाल देंगे स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि मिर्च हमने पहले भी ऐड करी है। साथ में हम डाल देंगे नमक, स्वाद के अनुसार नमक पहले भी गया है। और यहाँ पे किचन किंग मसाला एक चौथाई चम्मच। बस इन सभी मसालों को हम मिक्स करेंगे पनीर की भुज्जी में, यानी कि पनीर की इस स्टफिंग में। अब मसाले डालने के बाद पनीर में इसको हमें लगभग एक मिनट तक कंटिन्यू चलाना है और चलाते हुए इसे अच्छे से हमें भून लेना है जब तक अच्छी सी खुशबू नहीं आ जाती। देखिए कलर वगैरह इसमें बहुत ही अच्छा आ चुका है, ये बिल्कुल परफेक्टली बन के एकदम डन हो चुकी है। तो गैस की फ्लेम यहाँ बंद कर देते हैं और इसमें डाल देते हैं लास्ट में हरा धनिया। हरा धनिया इसमें ऐड कर देंगे जिससे और भी अच्छी रंगत आ जाएगी इसमें, और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। और इसे फिर से हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब ये बिल्कुल डन है। तो हम यहाँ पे इसे बाहर एक प्लेट पे निकालने के लिए रख लेंगे। एक प्लेट पे निकाल लेते हैं इसे हम बाहर। तो बिल्कुल अच्छे से बन चुकी है, हमारी स्टफिंग तैयार हो चुकी है। और ये लीजिए, तो यहाँ पे एक प्लेट है, उसमें मैं ये सारी पनीर की जो स्टफिंग हमने तैयार करी है सब्जियों के साथ ये डाल लेते हैं। सब कुछ बहुत हेल्दी है, बहुत ही कम ऑयल के साथ बना बना रहे हैं। आप चाहें तो इसे एक बूंद ऑयल में भी बना के तैयार कर सकते हैं, ज़रूरत नहीं। स्टफिंग के लिए भी आप दो बूंद दो चम्मच ऑयल डालें। अगर नॉन स्टिक पैन है तो एक बूंद भी बहुत है। तो बहुत ज़्यादा हेल्दी है रेसिपी बन के तैयार होती है। अब देखिए जो बैटर है वो थोड़ा गाढ़ा हो गया है क्योंकि सूजी वगैरह है वो फूल चुकी है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं और पानी डालने के बाद इसे एक बार फिर से हम मिक्स करेंगे। अभी हमें डोसे के लिए बिल्कुल सॉफ्ट एकदम जो हमें पतला है बैटर चाहिए। तो देखिए इस तरीके से चमचा उठाते ही बिल्कुल सारा बैटर नीचे गिर जाना चाहिए। इस तरीके का पतला बैटर हमें यहाँ पर तैयार करना है। तो बैटर हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है। गैस पे तवा रख लेते हैं और तवे को भी हल्का सा हमें गर्म करना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना, क्योंकि जब भी आप कभी Dosa बनाते हैं ना तो तवे का टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो देखिए ये बैटर अच्छे से तैयार है। इसे मैं कटोरी में लूँगी और कटोरी से इस डोसे को बनाने वाले हैं। ईजी रहता है, आप चमचे बड़े साइज़ के गोल चमचे से भी बना सकते हैं। तो मैंने कहा तवे का टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो तवे का टेम्परेचर ना आप पहले तो इसे तेज़ गर्म कीजिए और उसके बाद आप इसको बिल्कुल हल्का कर लीजिए। और हल्का करने का जो तरीका है वो है आप इसे गर्म तवे को पानी में एक बार थोड़ा सा पानी की छींटे डाल के पोंछ लीजिए, फिर टेम्परेचर नॉर्मल होता है, तब Dosa जो है बिल्कुल एकदम Perfect बन के तैयार होता है। तो देखिए कटोरी से मैंने इसे बहुत ईजीली फैला लिया। इसके बाद एक दो ड्रॉप ऑयल जो है हम ऊपर से डाल देंगे। अगर आपको लगे तो डालिए, अगर नहीं तो बिना डाले भी आप इस डोसे को ईजीली बना सकते हैं, ईजीली ये तैयार हो जाएगा। ये बहुत ही Crispy और बहुत ही क्रंची बन के तैयार होता है और बहुत बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो जब इसकी एक परत हल्की सी ब्राउन हो जाए तो आप इसे पलट सकते हैं और उसके बाद दूसरी तरफ की परत भी आपको हल्का सा ब्राउन करनी है। इस तरीके से होने के बाद हमने जो स्टफिंग तैयार की है वो स्टफिंग इसके अंदर हम डाल देंगे। है ना मूंग दाल का डोसे की बहुत ही आसान और बहुत ही ईजी रेसिपी।
तो आइए आपको एक और Dosa बना के दिखाते हैं, जिससे कि कोई भी किसी भी तरीके का डाउट आपके मन में ना रहे। तो हमें वापस से जो तवे का टेम्परेचर है वो नॉर्मल करना है, बैटर को उस पर अच्छे से फैलाना है और बैटर को फैलाने के बाद आपको वेट करना है जब तक वो थोड़ा सा सूखा सूखा ड्राई ना लगे। जब वो सूखा होता है वो ईजीली अपने आप हम उसे पलट सकते हैं, वो निकल जाता है। अगर वो थोड़ा गीला दिख रहा है तो वो चिपक जाता है, तो इससे वो टूट भी सकता है। उसके बाद हम इसे थोड़ा सा पलटेंगे, हल्का फुल्का दोनों साइड से हमें पकाना है। उसके बाद जो हमारी वेजेस है, जो हमने पनीर की भुर्जी बनाई है, वापस से उसके अंदर रखनी है और रखने के बाद हमें अच्छे से इसे टर्न करना है। तो मैं थोड़ी सी क्लिप फ़ोन से बना रही हूँ जिससे कलर थोड़ा सा चेंज होने वाला है। तो देखिए इस तरीके से हम इसको चेंज कर देंगे, टर्न कर देंगे और मुड़ने के बाद देखिए आपको दिख रहा होगा कितना Crispy क्रंची है, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट, बिल्कुल Perfect रेस्टोरेंट स्टाइल Dosa बन के तैयार होता है। तो आपने मूंग दाल डोसे की रेसिपी शादियों में ज़रूर खाई होगी, अगर नहीं खाई है तो आप अपने किचन में एक बार बनाइए।
और Reena Kitchen point channel को subscribe करना नहीं भूलिए। तो चलिए फिर मिलेंगे एक और नई टेस्टी सी रेसिपी के साथ आप सबके लिए। तब तक के लिए बाय बाय।